यहाँ पर मिलने वाली है आपको राइट business की लर्निंग। हर व्यक्ति डिजिटल पेमेंट को एक्सेप्ट कर रहा है। कहते हैं ना कि अगर वही करोगे जो सबने किया है तो वही मिलेगा जो सबको मिला है। अगर वो चाहिए जो किसी को नहीं मिला, मारुति इसका बहुत ज्यादा इस्तेमाल करती है कि आपकी फैमिली में ब्लड रिलेशन में अगर कोई ऑलरेडी मारुति की कार है, उसकी आरसी की कॉपी सबमिट करो तो मैं आपको। हाय फ्रेंड्स, मैं हूं Dr. Amit Maheshwari और आप सभी का स्वागत करता हूं आज के इंफॉर्मेटिव वीडियो में। फ्रेंड्स, हम में से हर व्यक्ति अपने business को एक्सपेंशन की ओर ले जाना चाहता है, चाहता है कि business में अच्छी growth हो, अच्छी सेल हो, लेकिन दुर्भाग्यवश कंपटीशन एंड रिसेशन के इस दौर में अपने business में sales के वॉल्यूम को बढ़ाना अपने आप में एक बहुत बड़ा चैलेंज है। वैसे तो sales बढ़ाने के बहुत सारे तरीके हैं, आप सेलिंग कर सकते हैं, क्रॉस सेलिंग कर सकते हैं, लेकिन ये पता भी तो हो कि ये करना कैसे है। आज मैं आपको बताने वाला हूं कि कौन से ऐसे तरीके हैं जिनको अगर आप अपने business में इंप्लीमेंट करते हैं तो आप हंड्रेड परसेंट श्योर अपनी सेल को बढ़ा सकते हैं। और इतना ही नहीं, मैं मेरी इंडस्ट्री में भी इन्हीं फार्मूले को इंप्लीमेंट करता हूं। इसी वजह से हम बहुत छोटी सी फर्म से मेटास ओवरसीज लिमिटेड कंपनी बनने तक का सफ़र तय कर पाए हैं और इसी अनुभव को आज मैं आपके साथ शेयर करने वाला हूं। Sale kaise badhaye, इस विषय पर हम बात करेंगे। अगर आप एक स्मॉल स्केल business ओनर हैं तो आप आसानी से अपने business को growth की ओर ले जा सकते हैं। अगर आप एक मिडिल स्कोर, मिडिल एक एवरेज business ओनर हैं तब भी आप अपने सेल को ग्रो कर सकते हैं। और अगर आप ऑलरेडी एक sales की इंडस्ट्री के किंग हैं तो भी आपको ज़रूरत है अपने business को फर्दर नेक्स्ट स्टेप तक ले जाने की। तो बात करते हैं कि sales का वॉल्यूम कैसे बढ़ाया जाए। हम में से बहुत सारे लोग sales का वॉल्यूम बढ़ाना चाहते हैं, लेकिन बहुत सारे बिजनेसेस में ही देखा गया है कि अपने business के डेटा पर वो वर्क ही नहीं करते हैं। और इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी के इस युग में डेटा की बहुत वैल्यू है। कहते हैं ना कि भाई मार्क जुकरबर्ग ने डेटा सेल कर दिया, कांग्रेस को सेल कर दिया, या कोई एक कंपनी ने डेटा लीक कर दिया। इसका मतलब डेटा की बहुत बड़ी पावर है। आज लोग डेटा को हजारों, लाखों, करोड़ों रुपए में खरीदने के लिए तैयार हैं और डेटा की सिक्योरिटी होना भी बहुत ज़रूरी है। ऐसे ही आपके business में sales का डेटा भी आपके पास है, बशर्ते आपने उसको मेंटेन किया हो। तो बात करते हैं सबसे पहले make a data of your business. अपने business का डेटा जरूर बनाएं। अब ये डेटा कहां से आएगा? आपके पास ऑलरेडी business से रिलेटेड बहुत सारी लीड्स आती हैं। लीड्स को कई बार हम अवॉइड कर देते हैं, भाई जिसको जरूरत होगी वो खरीदेगा, जो खरीदेगा वो मेरा बायर है। नहीं, जिस व्यक्ति ने आपकी कंपनी में इंटरेस्ट भी शो किया है ना, वो भी आपका एक प्रोस्पेक्टिव बायर है। हो सकता है कि भविष्य में उसको ज़रूरत पड़ने पर वो चीज़ ज़रूर खरीदे। इसीलिए डेटा की पावर को समझना बहुत ज़रूरी है। तो सबसे पहले डेटा हम बनाएंगे कैसे? आपके ओल्ड बायर कितने हैं जो ऑलरेडी आपसे मटेरियल ले चुके हैं। फ्रेंड्स, मैंने देखा है कि लोग पाँच साल, दस साल, पंद्रह साल, बीस साल से business कर रहे हैं, तीस तीस, पचास पचास साल से business कर रहे हैं, लेकिन उनसे पूछे ना आपका सबसे पहला बायर कौन था, तो हो सकता है वो बता दें। दूसरा, तीसरा, चौथा, पांचवा, एक साल में कितने बायर आए, दो साल में कितनी लीड आई, तीन साल में कितना sales वॉल्यूम जनरेट किया, ये डेटा वो रखते नहीं है। तो आपको सबसे पहला काम करना है, आज से अभी से ही अपने business में अपने sales के डेटा को मेंटेन करना है, लीड्स के डेटा को मेंटेन करना है, क्योंकि आपने बहुत पैसा मार्केटिंग पर खर्च किया है।
और मार्केटिंग से जितनी लीड आपके पास आई हैं वो उन लोगों की लीड है जो कहीं ना कहीं आपके प्रोडक्ट में इंटरेस्ट शो कर रहे थे। बशर्ते उन्होंने आपसे माल लिया या ना लिया वो एक अलग बात है, लेकिन वो इंटरेस्टेड थे। इसीलिए आपको सबसे पहला काम करना है, अपने डेटा को मेंटेन करना है। सबसे पहले आपके ओल्ड बायर हैं उनकी एक एक्सेल फाइल बनाओ और उस फाइल में सारा डेटा नोट करो कि मेरे कितने बायर अब तक मेरे पास हैं। अगर नहीं है तो आज से ये काम शुरू कर दो, आज से ही। कितने किसी काम को करने के लिए कोई देर नहीं होती। आज अगर आप निर्णय लेते हैं तो अगले कुछ समय में आपके पास बहुत सारा डेटा होगा। उसके बाद आप ये देखिए कि आपके जितने ओल्ड बायर हैं उनमें से कितने बायर आपके रेगुलर हैं जो रेगुलर आपसे माल लेते हैं, और कितने ऐसे हैं जो वन टाइम बायर हैं। ध्यान रखिए, जो लोग रेगुलर बायर हैं वो वो बायर हैं जो आपके प्रोडक्ट या आपकी सर्विस से सेटिस्फाइड है। लेकिन जिस व्यक्ति ने आपसे एक बार मटेरियल लिया और दोबारा नहीं लिया, तो वो व्यक्ति भविष्य में तो मटेरियल किसी न किसी और से ले ही रहा होगा, या वर्तमान में भी किसी न किसी और से मटेरियल ले रहा होगा, या पास्ट में भी उसने किसी न किसी और से मटेरियल लिया होगा आने वाली ज़रूरतों को पूरा करने के लिए, पर आपसे नहीं लिया। इसका मतलब आपके प्रोडक्ट या आपके सर्विसेज या आपके ब्रांड में कहीं ना कहीं ऐसी एक कमी है जिसकी वजह से आप अपने कस्टमर को रेगुलर बायर नहीं बना पा रहे हैं। तो आपको एक अलग से लिस्ट बनानी है, आपका वन टाइम बायर कौन है। अब वन टाइम बायर से रेगुलर जब आप फॉलो अप करते हैं तो ऑन एन एवरेज देखा गया है कि 100% बायर जो आपके वन टाइम बायर हैं, अगर आप सही तरीके से फॉलो अप करते हैं, उनकी ज़रूरत को समझते हैं, उनसे आगे आने वाले समय में उनकी डिमांड को समझते हैं, और अगर उनके साथ कोई समस्या रही है उसका समाधान करते हैं, तो आप 20 से 30% तक अपने वन टाइम बायर को रेगुलर बायर में कन्वर्ट कर सकते हैं। इसका मतलब आपका जो डेटा है वो बहुत बहुमूल्य है, इस पर ज़रूर आप काम करें। उसके बाद नेक्स्ट जो काम आपको करना है, सेंड रेगुलर अपडेट। प्रॉब्लम क्या है, हर व्यक्ति नई नई चीज़ों को ढूंढना पसंद करता है, और आप जब Business कर रहे हैं तो आप भी नई नई चीज़ों को लेकर आ रहे हैं, लेकिन इसकी इंफॉर्मेशन आपके एग्जिस्टिंग बायर तक नहीं पहुंची, या आपके ओल्ड बायर तक नहीं पहुंची, या वन टाइम बायर तक नहीं पहुंची। तो ज़रूरत क्या है, आपके जो भी नए प्रोडक्ट आए हैं उसका अपडेट आपके ओल्ड बायर को, आपके रेगुलर बायर को, आपके वन टाइम बायर को, यहाँ तक कि आपकी लीड्स को जो मार्केटिंग के थ्रू जनरेट हुई, जिसने आपका मटेरियल नहीं भी लिया, उसको भी शेयर करें। आपके नए प्रोडक्ट्स क्या हैं, आपके नए नए ऑफर या नई स्कीम्स क्या हैं, आपकी स्टॉक क्लियरेंस Sales कब निकल रही है, आपने कोई फेस्टिव डिस्काउंट कब ऑफर किया है, या आपने कोई पैकेज कब बनाया है जिसके थ्रू एक बायर बहुत अच्छा बेनिफिट ले सकता है, है ना। तो ये सारी चीज़ें आपको करनी है अपने Sales के Business में। इसके अलावा make membership card for extra benefit. आपको पता है कि आपका एक ऐसा बायर है जो रेगुलर आपसे मटेरियल ले रहा है, और जब रेगुलर ले रहा है तो उसकी रेगुलरिटी बनी रहे, उसके लिए क्या करना है, उसको एक मेंबरशिप कार्ड दो। कहते हैं ना कि जिस जिस चीज़ का मेंबरशिप कार्ड है या तो अपने वॉलेट में रखते हैं, उसको संभाल के रखते हैं, कभी भी आप फेंकते नहीं हैं, क्योंकि आपको पता है जब भी जरूरत पड़ेगी वो मेंबरशिप कार्ड से आपको कुछ ना कुछ बेनिफिट तो हो सकता है। एक बायर इस बात को हमेशा सोचता है। आज बहुत सारी कंपनी अपने बायर को एक मेंबरशिप कार्ड दे देती हैं, एक बार प्रोडक्ट लिया है, अब वो कहते हैं कि अगर आप कभी भी दोबारा लेते हैं तो आपको कुछ बेनिफिट होने वाला है। और वो बेनिफिट क्या है, वो बेनिफिट हो सकता है आपको लॉयल्टी बोनस मिले कि आपने आप ऑलरेडी एग्जिस्टिंग क्लाइंट हैं, इसीलिए मैं आपको दो परसेंट का एक लॉयल्टी बोनस दे रहा हूँ। या आपके फैमिली में एक व्यक्ति ऑलरेडी हमारे प्रोडक्ट को यूज़ कर रहा है तो मैं आपको तीन परसेंट का लॉयल्टी बोनस दे रहा हूँ, है ना। मारुति इसका बहुत ज़्यादा इस्तेमाल करती है कि आपकी फैमिली में ब्लड रिलेशन में अगर कोई ऑलरेडी मारुति की कार है, उसकी आरसी की कॉपी सबमिट करो तो हम आपको बीस हज़ार का एक्स्ट्रा डिस्काउंट देंगे। ऐसी स्कीम्स कई बार निकालते हैं। उसके अलावा रेफरल बेनिफिट, आप जब किसी को मेंबरशिप कार्ड देना तो उनको ये बताएं कि आपके मेंबरशिप कार्ड का रेफरेंस नंबर अगर आप किसी को देंगे तो उससे मिलने वाला एक बेनिफिट आपको होगा। वो क्या होगा? वो कुछ भी हो सकता है, एक परसेंट, दो परसेंट, तीन परसेंट, पाँच परसेंट। आप अपने कंज्यूमर को जब रेफरल बेनिफिट देते हैं तो वो कंज्यूमर किसी ना किसी व्यक्ति को रिकमेंडेशन जरूर देता है। मैं यहाँ पर एक एग्जांपल लेना चाहता हूँ कि कल्ट फिटनेस में बहुत सारे लोग एक्सरसाइज करते हैं। जब वो एक्सरसाइज करते हैं तो उनको एक लॉयल्टी बोनस के अलावा एक रेफरल कोड दे दिया जाता है और कोई भी उनका फ्रेंड या रिलेटिव जिम ज्वाइन करता है तो दोनों को फायदा होता है। पाँच सौ रुपये का एडिशनल डिस्काउंट उस बायर को मिल जाता है और 15 डेज़ की मेंबरशिप एक्सटेंशन उस व्यक्ति को मिल जाती है। इसीलिए लोग रेफरल का बहुत अधिक इस्तेमाल करते हैं। आप क्या रेफरल बेनिफिट अपने कंज्यूमर को दे सकते हैं, इस पर ज़रूर ध्यान दें और आप ध्यान देंगे तो आपकी इंडस्ट्री में बहुत सारे एग्जाम्पल आपको मिलेंगे जिनको आप अडॉप्ट कर सकते हैं। उसके अलावा मंथली, क्वार्टरली, ईयरली पैकेज आप डिज़ाइन कर दें। जैसे मान लीजिए आपका ग्रोसरी का business है, आपको पता है एक बायर हर महीने दो किलो चीनी लेता है, तो आपने कहा सर तीन महीने की चीनी इकट्ठी लेंगे तो उसमें आपको एक एक्स्ट्रा बेनिफिट ये मिलेगा। या आपको पता है कि एक बायर आपसे जो आटा खरीद रहा है, जो घर का सामान खरीद रहा है, वो एक रेगुलर क्वांटिटी है जिसको वो रेगुलर लेता रहेगा, तो आपने तीन महीने का पैकेज दे दिया, छः महीने का पैकेज, एक साल का पैकेज और प्लस एक एडिशनल बेनिफिट आपको दे दिया। तो जो सेल आप तीन महीने बाद करते, छः महीने बाद करते, एक साल बाद करते, वो आपने पहले दिन कर ली, तो आपके पास वॉल्यूम ऑफ टर्नओवर ज़्यादा जनरेट हो गया, तो उसका एक्स्ट्रा बेनिफिट आप क्या दे सकते हैं वो आप डिसाइड करें, ठीक है। इसके अलावा फेस्टिव ऑफर निकालें अपने मेंबर्स के लिए। आपके पास जो डेटा है, इतने सारे मेंबर्स हैं जिनको आपने कार्ड इशू किया है, उनके लिए कोई एक्स्ट्रा इफेक्टिव फेस्टिव ऑफर आप निकालें कि भाई फेस्टिवल पे आपको एक्स्ट्रा बेनिफिट होने वाला है, या एक आपको ऐसा गिफ्ट मिलने वाला है, या गिफ्ट कूपन मिलने वाला है, या हम एक ऐसी स्कीम निकाल रहे हैं जिसमें लकी ड्रॉ है। तो बहुत सारे ऐसे तरीके हैं जिसमें आप मेंबरशिप कार्ड के जरिए एक्स्ट्रा बेनिफिट देके अपने कंज्यूमर की स्ट्रेंथ को बढ़ा सकते हैं, नंबर ऑफ कस्टमर बढ़ा सकते हैं और अपनी सेल को आसानी से ग्रो कर सकते हैं। इसके अलावा बहुत इंपॉर्टेंट बात है प्लेसमेंट ऑफ प्रोडक्ट। आप अपने प्रोडक्ट में जिस प्रोडक्ट की हाईएस्ट सेल चाहते हैं उसको कहाँ प्लेस करते हैं। आप देखिए बहुत सारे मॉल्स में आपने देखा होगा कि बहुत सारे प्रोडक्ट जिनमें हाई प्रॉफिट होता है उनको ऐसी जगह डिस्प्ले किया जाता है जहां पर लोगों का सीधा आई कॉन्टैक्ट वहां पर बने, मतलब उनके आई लेवल पर प्रोडक्ट को डिस्प्ले किया जाता है, जिसकी वजह से क्या होता है कंज्यूमर देखता है और अपने बकेट में वो प्रोडक्ट रख लेता है। जिस प्रोडक्ट पे बहुत कम मार्जिन है उसको नीचे लगाया जाता है रैक में, जिस पे एवरेज मार्जिन है उसको ऊपर लगाया जाता है, इसमें हाई प्रॉफिट है उसको मिडिल में लगाया जाता है आई लेवल पर, ताकि लोग देख के उसको तुरंत अट्रैक्ट हों और प्रोडक्ट को खरीदें।
उसके अलावा display product at billing counter, ये भी बड़ा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। कई बार आपने देखा कि बहुत सारी कंपनीज क्या करती हैं, भाई बिलिंग के लिए एक काउंटर बना हुआ है और काउंटर के पीछे भी डिस्प्ले लगाया हुआ है, जहाँ पर डेली यूजेस के बहुत सारे प्रोडक्ट रखे होते हैं। कस्टमर ने देखा अच्छा यहाँ पर शेविंग किट रखी है, चलो ये ले लेता हूँ। आपने देखा कि यहाँ बिस्किट का पैकेट एक्स्ट्रा रखा है, ये ले लेता हूँ। आपने देखा कि यहाँ पर ये एक ऐसा प्रोडक्ट है जो घर में यूज़ होता है, चलो ये ले लेता हूँ। मतलब एक्स्ट्रा सेल करने के लिए वो अपने बिलिंग काउंटर पर भी बहुत सारा डिस्प्ले करते हैं, है ना। या बच्चे ने कहा कि पापा ये टॉफ़ी लेनी है, चॉकलेट लेनी है, तो यहाँ से उनको एक्स्ट्रा सेल आती है। इसीलिए आप इस मेथड का ज़रूर इस्तेमाल करें। इसके अलावा नेक्स्ट जो इंपॉर्टेंट बात है ना, वो क्या है, कहते हैं ना लोग, जो दिखता है वो बिकता है, जो दिखता है वो बिकता है। तो यही काम आपको अपने Business के साथ भी करना है। आपकी रिटेल शॉप, आपकी होलसेल शॉप, आपकी डिस्ट्रीब्यूशन नेटवर्क, आपका शोरूम, आपका ऑफिस, जहां पर भी है, उसकी एक पर्टिकुलर लोकेशन है। उस लोकेशन पे कितने लोग मूव करते हैं वही उसको देख पाते हैं। लेकिन अगर आप एडवर्टीजमेंट का सहारा लेते हैं, आप मार्केटिंग स्ट्रेटेजी में सही तरीके से एडवर्टीजमेंट करते हैं, राइट मार्केटिंग स्ट्रेटेजी को इंप्लीमेंट करते हैं, तो आप आसानी से नए लोगों तक अपनी डिस्प्ले को ले जा सकते हैं, अपनी इंफॉर्मेशन को ले जा सकते हैं, अपने Business के नाम को, अपने प्रोडक्ट के नाम को ले जा सकते हैं। तो आपको क्या करना है, स्टार्ट लोकल एडवर्टीजमेंट। अभी लोकल एडवर्टीजमेंट भी दोनों तरह से होता है, ऑफलाइन ब्रांडिंग के थ्रू और ऑनलाइन ब्रांडिंग के थ्रू। आज बहुत सारा youngster, ladies, housewife, senior citizen सब सोशल मीडिया से कनेक्टेड है। फेसबुक है, लिंक्डइन है, ट्विटर है, इंस्टाग्राम है। यूथ तो बहुत ज़्यादा इंस्टाग्राम को देखता है। तो आपको क्या करना है, अपने लोकल एरिया की टेरिटरी के हिसाब से आपको क्रिएटिव डिज़ाइन करने हैं। आप उन क्रिएटिव को रेगुलर पोस्ट करें, लोग आपके पोस्ट को देखेंगे तो वो ध्यान रखेंगे कि हाँ अगर मुझे इस चीज़ की ज़रूरत है तो सबसे पहले मैं यहीं से वो लेना चाहता हूँ। तो आपको क्या करना है, ऑफलाइन के अलावा ऑनलाइन एडवर्टीजमेंट भी करना है। और ऑफलाइन का क्या तरीका है, आपने छोटे छोटे बोर्ड लगा दिए, पैम्पलेट डिस्ट्रीब्यूशन कर दिया, कहीं पर आपने डिस्प्ले कर दिया मटेरियल, बहुत सारे तरीके हैं। किसी एग्जीबिशन में पार्टिसिपेट कर लिया, या अपने एरिया में छोटे छोटे इवेंट्स होते हैं उस इवेंट्स में स्पॉन्सरशिप दे दी, है ना। तो ये वो तरीके हैं जिनसे आप लोकल एडवर्टीजमेंट कर सकते हैं। और लोकल एडवर्टीजमेंट एक स्मॉल टेरिटरी में Business को प्रमोट करने का सबसे सस्ता और सबसे आसान तरीका है, क्योंकि लोग वहां पर ऑफलाइन आसानी से आपसे कनेक्ट हो सकते हैं। तो ये तरीका भी आप अपना सकते हैं। बाकी एडवर्टीजमेंट का अपने आप में एक बहुत बड़ा चैप्टर है, बहुत सारे Videos मेरे ऑलरेडी दिए हुए हैं कि भाई डिजिटल मार्केटिंग के थ्रू Business को कैसे प्रमोट करें, ब्रांडिंग करने के छत्तीस तरीके, तो ये भी वीडियो मेरा आप यूट्यूब पर आप देख सकते हैं। फ्रेंड्स देखिए, देखना और उसको इंप्लीमेंट करना दोनों अलग बातें हैं। अगर आप इसको केवल मजे के लिए देख रहे हैं ना, तो यहाँ पर कोई यहाँ पर एक ऐसा प्रोग्राम नहीं हो रहा जहाँ आपको मजा आने वाला है। यहाँ पर मिलने वाली है आपको राइट Business की लर्निंग, उसके लिए ज़रूरी चीज़ों को सीखना, समझना और इंप्लीमेंट करना, तभी आपको डिजायर्ड रिजल्ट हासिल होंगे। उसके अलावा आपको क्या करना है, स्टार्ट फास्ट डिलीवरी सर्विस।
अभी बहुत सारे स्मॉल स्केल शॉपकीपर्स अपने आसपास के टेरिटरी में डिलीवरी नहीं करते हैं, कहते नहीं नहीं हम घर नहीं पहुंचाएंगे, जिसकी वजह से वो सेल छूट जाती है जो लोग उनके घर पहुंचाने के लिए माल तैयार हैं। आप क्या कर सकते हैं, मिनिमम ऑर्डर वैल्यू डिसाइड कर लो कि भाई अगर आप 500 का ऑर्डर करते हैं या 1000 का या 5000 का, कोई भी एक अमाउंट जो आपको लगता है मेरी इंडस्ट्री में ये अमाउंट एक वायबल अमाउंट है मिनिमम, जिसमें मैं डिलीवरी कराता हूँ तो मेरा प्रॉफिट भी हो जाता है और जो मेरा डिलीवरी बॉय है उसकी कॉस्ट भी निकल जाती है, तो आप वो कर सकते हैं। मैक्सिमम किलोमीटर डिस्टेंस आप डिसाइड कर सकते हैं कि भाई 1 किलोमीटर तक, 2 किलोमीटर तक, 3 किलोमीटर तक, 5 किलोमीटर तक, कितने डिस्टेंस तक आप बहुत नॉमिनल कॉस्ट में मिनिमम क्वांटिटी के साथ मटेरियल को डिलीवर कर सकते हैं। तो ये डिसाइड करते हैं तो वो लोग जो घर बैठकर ऑर्डर करते हैं वो भी आपसे लेने के लिए तैयार हैं। सोशल मीडिया पर वो घर बैठकर देख ही रहे हैं, घर से बाहर निकलते हैं आसपास टेरिटरी में तो आपके बोर्ड्स देखते हैं, आपकी होर्डिंग्स देखते हैं, आपका प्रमोशन देखते हैं, आपके लीफलेट देखते हैं, न्यूज़पेपर उनके आता है और न्यूज़पेपर इंसर्ट उनके पास आता है। तो आपको ये देखना है कि कैसे ऐसे तरीके हैं जो लोग आपके आने के लिए तैयार नहीं है, आप उनके यहाँ तक कैसे पहुँच सकते हैं मिनिमम ऑर्डर के जरिए और मैक्सिमम किलोमीटर जहाँ तक आप बिना कॉस्ट के या नॉमिनल कॉस्ट के साथ वहाँ तक पहुँच सकते हैं। एक्सेप्ट डिफरेंट पेमेंट मोड। अभी बहुत सारे लोग बड़े रिजिड होते हैं, कहते हैं नहीं भैया कैश है का business है हमारा, पैसे दे जाओ और सामान ले जाओ। ऐसे लोगों के पास वो लोग नहीं आते जो आपको आपसे क्रेडिट में लेते हैं और टाइम टू टाइम पेमेंट भी करते हैं। बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो क्रेडिट पर मटेरियल ले रहे हैं पर पेमेंट शेड्यूल उनका ठीक है, या आपने एक लिमिटेशन बांध दिया कि भाई ऐसा ना हो कि एक ही आदमी को हम ज़्यादा उधार दे दें, 5,000, 10,000, 15,000, 20,000, आपके प्रोडक्ट और उस व्यक्ति की कैपेबिलिटी के हिसाब से आपने डिज़ाइन कर दिया कि भाई इतना मटेरियल मैं उधार दे सकता हूँ और रेगुलर 15 दिन बाद, 20 दिन बाद, 1 महीने बाद या 3 महीने बाद मैं रेगुलर पेमेंट लेता रहूँगा। नेक्स्ट पेमेंट नहीं आती तो आप मटेरियल डिस्पैच नहीं करेंगे। तो आपको क्या करना है, एक्सेप्ट डिफरेंट पेमेंट मोड। क्या प्रीपेड विद एक्स्ट्रा बेनिफिट, कि सर आप 3 महीने का पैकेज मुझसे ले लो और एडवांस पे कर दो तो आपको मैं ये एक एक्स्ट्रा प्रोडक्ट देने वाला हूँ, या एक्स्ट्रा आपको 2% का डिस्काउंट देने वाला हूँ, या आपको एक्स्ट्रा लॉयल्टी बोनस देने वाला हूँ, है ना। तो आप देखिए कि भाई प्रीपेड पर करने पर आपको क्या एक्स्ट्रा बेनिफिट कस्टमर को हो सकता है। कई केसेस में कस्टमर को लगता है कि एक्स्ट्रा बेनिफिट ये है, चलो यार 3 महीने के एडवांस दे देता हूँ, मुझे टाइम टू टाइम मिलता रहेगा। जैसे मैं एग्जांपल बताता हूँ, मेरे एरिया में एक जूस शॉप है, उसका बड़ा अच्छा कॉन्सेप्ट लगा कि सर आप रोज़ जूस पीने आते हैं या आपके घर से जूस का ऑर्डर आता है और एक ग्लास मैं 70 रुपये का देता हूँ, आप 30 दिन का ऑर्डर, 30 गुना में 7 या 2100 रुपये, अगर आप 2100 रुपये मुझे देते हैं तो मैं 330 प्लस 5, 5 दिन का आपको एक्स्ट्रा जूस दूंगा। या आप मुझे 1800 रुपये देते हैं तो जो काम आपका 2100 रुपये में हो रहा है वो 1800 में हो जाएगा 30 दिन का। तो मैंने कहा कि भाई ठीक है, ये भी बहुत अच्छा एक ऑप्शन है। तो या तो आप एक्स्ट्रा बेनिफिट दे सकते हैं या एक्स्ट्रा डिस्काउंट दे सकते हैं, ये भी एक अच्छा तरीका है। आप पोस्टपेड पर क्या स्कीम उनको देते हैं कि भाई ठीक है आप मटेरियल पहले ले रहे हैं, पेमेंट बाद में कर रहे हैं, तो आप कैसे उसको एक्स्ट्रा मटेरियल दे सकते हैं और टाइमली पेमेंट उसकी ले सकते हैं। उसके अलावा डिजिटल पेमेंट मोड एक्सेप्ट करने के लिए भी अब ऑप्शन खोल दीजिए। आजकल तो छोटा जूस कॉर्नर क्या, मोची क्या, दर्जी क्या, एक प्रेस करने वाला क्या, एक काम करने वाला क्या, एक बस टिकट लेने वाला क्या, हर व्यक्ति डिजिटल पेमेंट को एक्सेप्ट कर रहा है। और अगर डिजिटल एंड इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी के इस युग में आप डिजिटल पेमेंट को एक्सेप्ट नहीं करेंगे तो आप कहीं ना कहीं पीछे रह जाएंगे। आज बहुत स्मॉल स्केल पर डिजिटल पेमेंट को एक्सेप्ट किया जा रहा है। एक मैंने बोर्ड देखा था, मैं देख के हैरान हो गया, एक भिखारी जो भीख मांग रहा है वो कह रहा है कि अगर आप चाहो तो मुझे पेटीएम कर दो, वो अपना स्कैन कोड अपना यहाँ पर टांगा हुआ है। बड़ा वायरल हुआ उसका वो इमेज कि एक भिखारी ऑनलाइन पेमेंट ले रहा है, है ना। तो ए पार्ट ऑफ एग्जाम्पल है कि मतलब किस लेवल तक ऑनलाइन पेमेंट को लोग एक्सेप्ट कर रहे हैं। अगर आपको भी लगता है कि आप डिजिटल जाएंगे तो आपको एक्स्ट्रा बेनिफिट होने वाला है। इसके अलावा दो महत्वपूर्ण बात मैं आपके साथ और शेयर करना चाहता हूं फ्रेंड्स। दो इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है, एक है अप सेलिंग और एक है cross selling. Up selling and cross selling ये करना भी बहुत ज़रूरी है। जितनी भी बड़ी बड़ी कंपनीज हैं वो अपने sales एंड मार्केटिंग एग्जीक्यूटिव के जरिए up selling and cross selling का फार्मूला जरूर अपनाती है। हल्का सा आपको बता देता हूँ, अप सेलिंग का मतलब आप ऑलरेडी एक प्रोडक्ट ले रहे हैं, उसी का और अपग्रेड वर्जन क्या है वो आप सेल कर दे तो आपको एक्स्ट्रा बेनिफिट होने वाला है। क्रॉस सेलिंग का मतलब एक कंज्यूमर एक प्रोडक्ट लेने के लिए तैयार है तो उस प्रोडक्ट के साथ में आप कौन सा ऐसा प्रोडक्ट है जो और उसको सेल कर सकते हैं। एग्जाम्पल बताता हूं, आपने मोबाइल फ़ोन खरीदा एक लाख रुपए का, मैं इसको एग्जाम्पल से बताता हूं। आपने एक लाख रुपए का मोबाइल फ़ोन खरीदा एप्पल, उसने कहा सर पाँच हज़ार रुपये अगर आप और देते हैं तो इसकी वारंटी टू ईयर एक्सटेंड हो जाएगी, या आप पंद्रह सौ रुपये और देते हैं तो आपका इंश्योरेंस हो जाएगा, थेफ्ट इंश्योरेंस, वाटर इंश्योरेंस, कुछ भी डैमेज इंश्योरेंस क्लेम आप कर सकते हैं। तो इसको क्या कहेंगे हम? क्रॉस सेल। कि उस व्यक्ति ने एक प्रोडक्ट तो बेचा, साथ में दूसरा प्रोडक्ट भी बेच दिया। उसने कहा सर इतना महंगा फ़ोन लिया, आप एक कवर भी ले लीजिए और टफन ग्लास भी ले लीजिए, इसको बोलते हैं हम क्रॉस सेल। ठीक उस तरह से अपसेल भी होती है। फ्रेंड्स, इससे रिलेटेड पूरी की पूरी इंफॉर्मेटिव वीडियो इस चैनल पर दी हुई है। मेरा आपसे रिक्वेस्ट है ज़रूर उस वीडियो को देखें ताकि आप भी किस तरह से अपसेल और क्रॉस सेल कर सकते हैं आपको अच्छे से समझ में आए। सेल से रिलेटेड, Business से रिलेटेड कोई भी प्रश्न अगर आपके मन में है तो मेरा रिक्वेस्ट है उसको कमेंट बॉक्स में खुलकर लिखें। आप जो पूछना चाहते हैं लिखें, हमारी टीम उसका रिप्लाई आपको जरूर देगी। कोई भी इंफॉर्मेटिव वीडियो मिस ना हो उसके लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को जरूर प्रेस करना ताकि वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले। वो कहते हैं ना कि अगर वही करोगे जो सबने किया है तो वही मिलेगा जो सबको मिला है। अगर वो चाहिए जो किसी को नहीं मिला तो वो करना पड़ेगा जो किसी ने नहीं किया। ज़रूरत है इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी के इस युग में अपने आप को फास्ट बनाने की, जल्दी चीज़ों को सीखने की। इसलिए चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को जरूर प्रेस करना। मैं Dr. Amit Maheshwari आपके सुनहरे भविष्य की कामना करता हूं। जय हिंद, जय भारत।